अब हम लोग देखेंगे conditional sentence type number one, उनका स्ट्रक्चर कैसा कैसा होगा। अभी हम स्ट्रक्चर देखेंगे। अभी तक हमने जो देखा था वो समझा था, वो उसके टाइप देखे थे, उसकी सिचुएशन देखी थी, ठीक है। अब इसका स्ट्रक्चर देखेंगे, उसमें कौन कौन से तरीके से मॉडल्स अलग अलग तरीके से चेंज होंगे, किस किस सेंस में, वो सब देखेंगे। तो देखिए पहला यूज इसमें क्या है कि it is possible to fulfil a condition which is given in if clause. मतलब यहाँ पे जो भी बात लिखी होगी कंडीशन, कंडीशन के तौर पर, उसकी संभावना है होने की, कितनी संभावना है वो यहाँ पे पता चलेगा। Will say पता चल सकता है, Infinitive का मतलब यहाँ पे एक तरीके से इंपरेटिव सेंटेंस यूज हो सकता है, या फिर मॉडल का अलग अलग यूज़ करके हम लोग वहाँ पे सेंस देकर बता सकते हैं। अगर संभावना है तो मे लगा सकते हो, हंड्रेड परसेंट होगा तो कैन लगा सकते हो, आदेश देना है तो इंपरेटिव लगा सकते हो। बहुत सारे सेंटेंस हम लोग यहाँ पर लगा सकते हैं। देखिए कैसे। इफ आई स्टडी, अगर मैं पढ़ूंगा, I will pass the I will pass the exams. I के संग में फिक्स्ड सेंस के लिए यहाँ पर विल का यूज हुआ, तो इसका मतलब जरूर ही मैं पास हो जाऊँ। अगर मैं पढ़ूंगा ना तो मैं जरूर पास हो जाऊंगा, ठीक। If you see Ram tonight, अगर तुम आज रात को राम को देखो ना, tell him to email me, तो उससे कह देना मुझे ईमेल कर दो। तो यहाँ पर इस सेंटेंस में आप ध्यान दो, ये सेंटेंस इंपरेटिव है, तो इंपरेटिव भी यूज हुआ है, ऑर्डर दिया जा रहा है। If you if Ram gets up early, अगर राम जल्दी उठ जाएगा ना, he can catch the bus, तो वो बस पकड़ सकता है, उसके हाथ में है। अगर मैं कैन की जगह मे का यूज़ कर सकता हूँ, तो इसका मतलब क्या है, वो शायद बस पकड़ सकता है। तो यहाँ पर कैसे भी सेंटेंस को यूज कर सकते हो। चलिए, if clause can be at the beginning और at the end of a sentence. कहने का मतलब ये है कि जरूर नहीं कि इफ वाला सेंटेंस पहले लिखा हो, इफ वाला सेंटेंस मेरा पीछे भी जा सकता है। अब डिफरेंस क्या है वो देख लो, कॉमा का होता है। अगर मैं इफ क्लॉज पहले लिखता हूँ तो कॉमा मुझे लगाकर दूसरा सेंटेंस जोड़ना पड़ेगा। एग्जाम में मिस्टेक क्या आती है, एग्जाम में कॉमा की जगह मिस्टेक में टी एच ई एन आता है, जो कि हमारा कॉमन एरर में बनता है, उसको आपको रिमूव करना है। केवल इफ अपने साथ में लाता है कॉमा, देन क्यों नहीं लाता है? हिंदी में अगर तुम आओ तो तुम मैं तुम्हारे साथ चलूँगा, अगर तुम आते हो तो मैं तुम्हारे साथ चलूँगा, तब मैं तुम्हारे साथ चलूँगा। तो तो या तब जो हिंदी में लोग बोलते हैं वो इंग्लिश में नहीं होता है। क्यों? क्योंकि इफ़ का कोई पेयर वर्ड नहीं होता है, इसलिए हम लोग यहाँ पर यूज़ करेंगे कॉमा। अगर मैं ऑल दो या दो की बात करता हूँ तो उसका पेयर होता है येट या कॉमा, लेकिन इसका कोई पेयर वर्ड नहीं है, इसलिए यहाँ पर कोई भी पेयर वर्ड यूज़ नहीं होगा। जैसे अगर मैं यहाँ पर आफ्टर का यूज़ करता हूँ सेंटेंस के स्टार्ट में, तो भी मुझे कॉमा लगाना पड़ेगा, क्योंकि आफ्टर का भी कोई पेयर वर्ड नहीं है। क्लियर? चलो, अगर मैं उल्टा लिखूं तो I will pass the exam, मैं निश्चित एग्जाम पास हो जाऊं अगर मैं पढ़ाई करता हूं तो। अगर मैं इफ क्लॉज को यहाँ पर लिखता हूँ तो याद रखना यहाँ पे कॉमा वगैरह कुछ भी नहीं आएगा, क्योंकि यहाँ पे कंजंक्शन के लिए देखो एक सेंटेंस ये, एक सेंटेंस ये, इसको जोड़ने के लिए मैंने इफ लगाया, इसको जोड़ने के लिए मैंने कॉमा लगाया। अब इस सेंटेंस को जोड़ने के लिए मुझे केवल इफ चाहिए और सेंटेंस मेरा जुड़ जाएगा। Clear? Conditional sentence type number two, इसमें थ्योरेटिकल बात होती मतलब subjective mode, sorry hypothetical condition, जो कि to fulfil a condition which is given. देखो इसमें कोई बात लिखी होगी जो हो भी सकती है, वुड भी लगा सकते हो, कुड भी लगा सकते हो, माइट भी लगा सकते हो। हो जाएगी तो वुड, हो सकती थी जरूर ही अगर ऐसा होता तो, तो कुड, शायद ही हो सकती थी या शायद हो सकती थी तो माइट। इस सेंस में यूज करेंगे, नोट डाउन करते जाना। इफ आई स्टडी, अगर मैंने पढ़ाई की होती, I would pass the exam, तो मैं पास कर लेता जनरल सेंस में। इफ आई स्टडीड, अगर मैंने पढ़ाई की होती, I could pass the exam, तो मैं पास जरूर कर लेता, लेकिन मैं कर ही नहीं पाया। इफ आई स्टडीड, अगर मैंने पढ़ाई की होती, I might the I might pass the exam, तो शायद मैं कर लेता, मुझे कंफर्म नहीं है, शायद मैं कर लेता। तो इस तरह से इन सेंटेंसेस में हम लोग अलग-अलग कंडीशन को अप्लाई करने के लिए अलग-अलग मॉडल वर्ब्स का यूज़ कर सकते हैं। ज़्यादातर आपने पढ़ा होगा कि मेन क्लॉज में विल या शैल का यूज़ करते हैं, तो ऐसा नहीं है, आप वहाँ पर कोई भी मॉडल वर्ब का यूज़ कर सकते हो सेंस देने के लिए। और आपने थर्ड कंडीशन में जो अब मैं बताने वाला हूँ कि उसमें आपने देखा होगा कि ज़्यादातर वहाँ पे वुड हैव का यूज़ करते हैं, यहाँ पे माइट हैव भी यूज़, यूज़ हो सकता है, लेकिन एग्जाम का पैटर्न जो वुड हैव वाला ही फॉलो होता है, तो आप वुड हैव ही याद रखो। अभी आगे मैं आपको बताऊंगा। अब देख लो, अगर मैं इसको आगे पीछे करना चाहूँ तो जैसे कि इफ आई स्टडीड, अगर मैंने पढ़ाई की होती, I would pass the exam, तो मैं एग्जाम पास कर लेता। चाहे तो उसको घुमा के लिख सकते हो, I would pass the exam, मैं एग्जाम पास कर लेता अगर मैंने पढ़ा होता, मतलब मैं पास तो हो जाता, एक कंडीशन रख दी। अगर मैं, यानी कि सुनो, <clears throat> एक आदमी है, एक आदमी है जिस एक बच्चा है मान के चलो, उसका पेपर भी हुआ नहीं है, तो वो कहेगा अगर, सॉरी, इसमें अंतर क्या है कि इफ आई स्टडी, अगर मैंने पढ़ाई की होती तो मैं पास हो जा हो गया होता। तो इसका मतलब उसने पहले रीज़न बताया कि अगर मैं ये करता तो मैं ये कर हो जाता, ऐसा मेरे साथ में हो जाता, यानी उसे कंडीशन बताया कि मेरा इस काम के पीछे रीज़न क्या था। और इसमें क्या हुआ कि पहले मैंने रिजल्ट बताया कि मेरे साथ ये हो गया है, उसका रीज़न क्या बताया, इफ आई स्टडी, क्या अगर मैंने ये किया होता ना तो हो जाता। तो किसको पहले रखना है इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं, बस सेंस थोड़ा चेंज हो जाता है, आगे पीछे करोगे कंजंक्शन का खेल है वहाँ पर, उसमें वो बात याद रखनी है।
अब थर्ड नंबर कंडीशन देखते हैं। It is impossible to fulfil a condition which is given in if clause. मतलब यहाँ पे जो बात बोली जाती है वो कैसे भी करके यहाँ पे पूरी नहीं हो सकती है। Would have general sense, could have जरूरी ऐसा हो सकता था, माइट हैव शायद ही ये हो सकता था। इस चीज़ को मैं ऐसे आपको समझा देता हूँ। जैसे कि आप एक कॉलोनी में या एक वार्ड में या मोहल्ले में रहते हो और आपकी किसी से दुश्मनी, जैसे मान चलो कि आपका नाम राम है, लड़के हो तो राम नाम रख लो और लड़की हो तो आप अपना नाम पूजा रख लो या नेहा, जो भी चाहो वो रख लो। तो आप सुबह उठे तो आपके दो तीन घर छोड़कर एक लोगों का घर का बाहर का बल्ब जो था वो फूटा हुआ था। तो भीड़ लग गई कि किसने फोड़ा, उसको चिल्लाने लगा किसने फोड़ा किसने फोड़ा। तो आप पहुंचे, तो ज़्यादातर देखना है जिनकी जिससे दुश्मनी होती है उसका नाम पहले लिया जाता है, बात में समझ रहे ना। तो आप पहुंचे, आपने कहा कि ये बल्ब जो वो जरूर ही राजेश ने तोड़ा होगा, ये राजेश ने ही तोड़ा होगा, भले वो घर पे भी था भी नहीं रात को, आपको पता भी नहीं, उसका नाम आपने पहले लिया। क्यों? आपकी एनिमी वहाँ पे आपका उसको वो एनिमी है, दुश्मन है, तो उसका नाम पहले लिया और कंफर्म करके वो जरूर ही राजेश ने तोड़ा होगा। मैं ट्रांसलेशन सुनना, जरूर ही तोड़ा होगा, गा गी गे। क्या ये क्या ये काम भविष्य में होने वाला है? नहीं, ये तो काम पास्ट में हो चुका है। तो भले ही गागी गे मैं बोल रहा हूँ लेकिन सेंस मेरा जा रहा है पास्ट में, इसलिए मुझे हैव का यूज़ करना पड़ा मॉडल वर्ब्स के साथ में। जब मॉडल वर्ब्स के साथ में मतलब हैव का यूज़ करते हैं तो सेंटेंस गागी गे में पास्ट का देता है। क्लियर? फिर दूसरा आया कि नहीं ऐसा नहीं है, ये, ये मोहन ने किया होगा, हंड्रेड परसेंट नहीं, मोहन ने किया होगा जनरल सेंस में, तो वुड हैव। दूसरा है कि नहीं ये तो शायद ही मोहन ने किया होगा, वो तो ऐसा आदमी हो ही नहीं सकता है। तो अब समझो यहाँ पर मोहन ने तोड़ा होगा, बता रहा केवल, तो वुड हैव। मोहन ने ही तोड़ा होगा, कुड हैव. शायद ही मोहन ने तोड़ा होगा, तो माइट हैव. एक और ले लो, मस्ट हैव। इसका मतलब सौ परसेंट मोहन ने ही तोड़ा होगा। अब इसका मतलब क्या हुआ कि ये काम तो मोहन का है क्योंकि उसके अंदर ये क्षमता करने की। कुड हैव का मतलब कैपेसिटी, एबिलिटी दिखाने के लिए कि ये योग्यता तो मोहन के अंदर ही तोड़ने की। मस्ट हैव का मतलब क्या है, योग्यता हो या ना हो लेकिन काम तो उसी ने किया हंड्रेड परसेंट, ठीक है। वुड हैव का मतलब जनरल सेंस में, माइट हैव का मतलब शायद ही उसने किया, वो तो ऐसा आदमी है नहीं, वो ऐसे कैसे कर सकता है, वो तो घर पे था ही नहीं। ऐसे समझ में आ गया? चलो मेहनत लगती है समझाने में, लेकिन कॉन्सेप्ट जरूर क्लियर होगा। इफ़ आई हैड स्टडीड, अगर मैंने पढ़ाई की होती, I would have pass the exam, तो मैंने एग्जाम पास कर लिया होता। जनरल सेंस में पढ़ूंगा तो पास तो हो ही जाऊंगा, ऐसे अगर बोलना है तो ये, लेकिन मैं पास तो हुआ ही नहीं, zero result. If I had studied, अगर मैंने पढ़ाई की होती, I could have pass the exam, इसका मतलब मेरी अंदर क्षमता थी पास करने की और मैं पास कर सकता था, लेकिन पास हुआ नहीं। If I had, if I had studied I might have pass the exam, अगर मैंने पढ़ाई की होती ना तो शायद मैं इसको पास कर लेता, पेपर तो बहुत टफ था लेकिन शायद मैं पास कर लेता। और अगर मैं यहाँ पे यूज़ करता हूँ मस्ट हैव, तो पेपर कैसा भी हो मैं पास हंड्रेड परसेंट कर लेता, कुछ भी हो जाए, भले मेरे अंदर योग्यता हो या ना हो, लेकिन पास तो जरूर कर लेता। तब यूज़ करेंगे हम लोग माइट हैव। अब एक और आता है सर यहाँ पर शुड हैव का यूज़ हो सकता है। हाँ हो सकता है। अगर तुमने पढ़ाई की होती तो तुम पास, तुम्हें पास होना चाहिए था। किसी को सलाह देनी है, अगर आई की जगह मैं यू कर लूँ, क्यों खुद को तो सलाह दोगे नहीं, सलाह तो दूसरे को दी जाती है, खुद को तो, खुद को तो कम में लगाया जाता है ना। इफ़ यू हैड स्टडीड, अगर तुमने पढ़ाई की होती तो तुम्हें पास होना चाहिए था, लेकिन तुम हुए क्यों नहीं, रीज़न बताओ। तो यहाँ पे शुड हैव का भी यूज़ हम लोग कर सकते हैं। क्लियर? चलो घुमा फिरा के अगर बात की जाए तो if I had studied I would have passed the exam, और if I have, sorry, if I would have passed the exam if I had studied. ये दोनों तरीके थे बनाने के। मेरे ख्याल से आपको बिल्कुल ही कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा कि कहाँ पर किसका और कैसे यूज़ करना है। एग्जाम में कैसे पूछा जाएगा वो तो हमें एग्जाम्पल से पता चलेगा, मतलब पेपर से और प्रैक्टिस पेपर से। तो आप लोग अब देखेंगे आगे अलग-अलग कंडीशन में।